Vedanta company ने 62 रुपीस का dividend दिया है पर share 2023 में और इनका dividend yield है 37% और dividend payout है 357%। Dividend yield measure करता है कि company ने कितना dividend दिया है in respect to its share price, जबकि dividend payout यानी company की earning का कितना परसेंट dividend दिया है शेयर होल्डर को company ने। Vedanta एक high dividend paying company तो है, पर इसका share ना कोई खास returns नहीं दिया है काफ़ी सालों से। ऐसा क्यों हुआ और क्या अब आपको इसमें invest करना चाहिए? नमस्ते नमस्ते, मुझे पता है कि पैसा बचाना और invest करना कोई खाने का खेल नहीं और इसीलिए हम इससे दूर भागते हैं, लेकिन अब नहीं। मैं हूँ Brahmi Kapasi और मैं आपको हेल्प करूंगी फाइनेंसेस मैनेज करने, इन्वेस्टमेंट के लिए रिसर्च करने और अपने पैसे को बेटर वे में ग्रो करने में। तो अब बिल्कुल देर मत करिए, आज ही चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फाइनेंशियल गेम को स्ट्रॉन्ग करें। हम आज Vedanta company का इन एंड आउट एनालिसिस करेंगे, क्या इसमें इन्वेस्टेड रहना सही है और अगर कोई नई एंट्री लेना चाहे तो क्या ये राइट टाइम है इन्वेस्ट करने का। चलो देखते हैं। Vedanta company का प्रेजेंस सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि इनका प्रेजेंस ग्लोबली है in countries like South Africa, Namibia, Ireland, Liberia and UAE. ये एक डाइवर्सिफाइड नेचुरल रिसोर्स कंपनी है जिसके काफ़ी सारे वर्टिकल्स हैं, जैसे फर्स्ट जिंक लेड सिल्वर। ये one of the largest producer है पूरे वर्ल्ड में जिंक का और लीडिंग प्रोड्यूसर है सिल्वर का। इनके जिंक लेड सिल्वर माइंस है इंडिया और साउथ अफ्रीका में। Second, oil and gas. Vedanta oil and gas segment में 25% कंट्रीब्यूट करता है डोमेस्टिक प्रोडक्शन में इन इंडिया। ये one of the largest onshore oil field operate करते हैं इंडिया में। थर्ड, आयरन और। ये सिग्निफिकेंट प्लेयर है डोमेस्टिक आयरन और मार्केट में और इनके आयरन और माइंस है गोवा एंड कर्नाटका में। Fourth, aluminium. Company one of the largest producer है एल्यूमिनियम का इन इंडिया और ये ऑपरेट करते हैं aluminium smelters, captive power plants and bauxite mines in central and eastern India. Fifth, power. Vedanta का पावर पोर्टफोलियो का कैपेसिटी है 9000 megawatt, comprising thermal, wind and solar power plants in India. Sixth, copper and steel. Vedanta operate करता है one of the largest custom copper smelters in India. The company also operates copper mine in Australia. Vedanta का प्रेजेंस है in the steel sector through its subsidiary ESL Steel Limited. इनका बिजनेस मॉडल टारगेट करता है end to end resource ownership like exploration, mining and processing to deliver products to consumers. उफ, यानी इनका बिजनेस काफ़ी डाइवर्सिफाइड है, प्रोडक्ट वाइज भी और जियोग्राफिकली भी।
ये एक लार्ज कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप है वन लाख फोर थाउजेंड करोड़ का। क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी का सेल्स कंसिस्टेंट रहा है और प्रॉफिट में डिप दिख रहा है। ईयर ऑन ईयर इनका सेल्स बढ़ा है बट प्रॉफिट ड्रास्टिकली फॉल हुआ है। प्रोडक्शन कैपेसिटी की बात करें तो फर्स्ट एल्यूमिनियम बिजनेस ने highest ever nine month production deliver किया which is 1.8 million tons. Second, Zinc India ने भी अचीव किया all time high nine month mined metal production of seven lakh eighty thousand tons. Iron ore business ने भी रिकॉर्ड बनाया of 4.2 मिलियन टन सेल्स। इनका केपेक्स प्लान है for approx dollar eight point four billion and ये प्लान कर रहे हैं फॉर न्यू पावर प्लांट्स जिसका कैपेसिटी होगा नियरली फाइव गीगावाट। फाइनेंशियली देखें तो कंपनी का आरओई एंड आरओसी अच्छा है बट डेट लेवल काफ़ी हाई है as they are into mining business. Plus sales और प्रॉफिट ग्रोथ काफ़ी पुअर है। इनका पीएस फॉल होते जा रहा है। प्लस ये ओवर वैल्यूड है क्योंकि मीडियन पी है 7.3 जबकि currently it is trading at a P of 20.8। एक मेजर रेड फ्लैग है इस कंपनी में, पता है क्या? प्रमोटर की होल्डिंग काफ़ी अच्छी है अराउंड 63%, बट ये लास्ट एक साल में इन्होंने 6% स्टेक बेचा है फ्रॉम 69% टू 63% और ये पूरी की पूरी प्लेज्ड है। प्लस म्यूचुअल फंड की होल्डिंग काफ़ी लो है, दैट इज ओनली 1.4%। सो हुआ ना ये रेड फ्लैग। टेक्निकली स्टॉक में भाई साहब कोई क्लियर ट्रेंड नहीं है, ये साइडवेज चल रहा है सिंस लिस्टिंग और इंडिकेटर्स अभी पॉजिटिव सिग्नल दे रहा है। क्योंकि इंडिकेटर्स पॉजिटिव है ये शॉर्ट टर्म में 340 या 408 के लेवल तक पहुंच सकता है। हाँ, ये काफ़ी अच्छा डिविडेंड तो पे करता है but financials are average, plus over valued stock है, प्लस प्रमोटर ने सारी होल्डिंग प्लेज कर रखी है, तो ये रिस्की हो सकता है लॉन्ग टर्म में। आपके क्या व्यूज है Vedanta पर? Do let me know in comments. Make sure आप आपके एंड पे रिसर्च करो, रिस्क मेजर करो और फिर इन्वेस्टमेंट डिसीजन लो। अगर आपको मेरा रिसर्च वैल्यूएबल लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपके कोई भी सजेशन या फीडबैक हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Happy trading and happy investing.